ShivSena पर अधिकार को लेकर Supreme Court में सुनवाई पूरी हो गई है। कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। सुनवाई के दौरान उद्धव ठाकरे गुट की ओर से मामले की सुनवाई सात सदस्यीय बेंच को सौंपने की मांग हुई है तो शिंदे गुट ने इसका विरोध किया है। तो क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट। ShivSena पर किसका अधिकार? उद्धव ठाकरे को मिलेगा ShivSena का नाम और निशान या फिर हाथ से छूट जाएगा तीर कमान? उद्धव से अलग हुए Eknath Shinde भी कर रहे हैं पार्टी के नाम और निशान पर दावा। मामला चुनाव आयोग के साथ Supreme Court में भी चल रहा है। तीन दिन से Supreme Court में सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पाँच सदस्यीय बेंच सुनवाई कर रही है। इस बेंच में justice M R Shah, justice Krishna Murari, justice Hima Kohli और जस्टिस पी एस नरसिम्हा शामिल हैं और संवैधानिक बेंच ने आज सुनवाई पूरी कर ली। संवैधानिक पीठ को यह फैसला देना है कि स्पीकर के अधिकार को चुनौती देने वाली याचिका की सुनवाई या इसे सात सदस्यीय बेंच को सौंप दे। इससे पहले Supreme Court ने कहा था कि नबाम रेबिया के फैसले में बदलाव की जरूरत है। Supreme Court ने कहा था कि हम ये नहीं कहेंगे कि 2016 का फैसला गलत था, लेकिन उसमें कुछ बदलाव कर मजबूत करने की जरूरत है। दरअसल सुनवाई के दौरान उद्धव गुट ने नबाम रेबिया फैसले के कुछ पहलुओं पर भी सवाल उठाए थे और इसमें बदलाव की मांग की गई थी, जिसके लिए मामले को सात जजों के पास भेजने की मांग की गई थी। 2016 में नबाम रेबिया केस में Supreme Court ने फैसला दिया था कि अगर स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस है तो दसवीं अनुसूची के तहत विधानसभा स्पीकर ट्रिब्यूनल के रूप में कार्य नहीं कर सकते हैं, यानी किसी विधायक की अयोग्यता पर फैसला नहीं ले सकते। दूसरी ओर शिंदे गुट का दावा है कि 2016 के फैसले में बदलाव की जरूरत नहीं है। फिलहाल कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। अगर फैसला उद्धव ठाकरे के पक्ष में आया तो Eknath Shinde की विधानसभा सदस्यता ही खतरे में पड़ जाएगी। dblive ki report.